आज हम लोग बात करेंगे बोट स्पोइंट ऑफ यू फैरो मैंगेटिक अगर आता है तो कैसे लिखना है तो आपको स्टार्ट करना है एक माटीरियल को लेके इस डिवाइड इंटो डोमें तो उसको डोमें को एक्स्प्लीन करने तो डोमें तो डोमें आर दा समझो यह मैंने एक रीजन बना दिया वेर आल द्टम्स है सेम डाइपोल मुमेंट तो यह इसका डाइपोल मुमेंट सेम है इधर फिर एक और डोमेंग कंसीडर किया इसका डाइपोल moment नीचे है फिर यहाँ पर यहाँ पर एक और ले लिया मैंने जिसमें dipole moment यह साइड पर है and so on a random बना दो domain के बारे में लिख दो domain are the region where all the atoms have same dipole moment this domain will behave as a magnet but entire material will not behave as a magnet because the net dipole moment becomes zero all the domains are arranged या oriented in the random direction therefore net magnetic moment is zero it will not behave as a magnet दो चार पॉइंट इदर से होगे अपने वापस बोलता हूं पहले आप explain करो domain क्या होता है domain are the region where all the atoms have the same dipole moment this domain will behave as a small magnet but entire material will not behave as a magnet because net dipole moment is zero so if you want to convert a ferromagnetic material into a magnet we have to keep it on the low magnetic field or high magnetic field depending on what type of magnet you want you want that you want just say this is the element draw करता हूं this can be represented by this and यह representation कुछ ऐसा है कि material को चार पाट में divide कर लो और हर एक का moment mark कर लो और यह moment net moment zero होना चाहिए तो यह इसको cancel यह इसको cancel net magnetic moment zero it will not behave as a magnet लेकिन जब इसको मैं वीक magnetic field में रखूगा this is the weak magnetic field तो डोमेन जिसका direction यह वीक magnetic field में है उसका size increase होता है और यह डाइग्राम कुछ ऐसा बन गया and now net magnetic moment is not equal to zero because इसका size जादा है तो यह दोनों एक दूसरे को cancel नहीं कर पाएगे तो net magnetic moment उस तो भी आएगा और यहां पर material will behave as a magnet बट यह जो magnet बनता है एक सटेंपररी magnet विच आर यूज्ट इन इलेक्ट्रो मैंगनेटिक तो तो इलेक्ट्रो मैंगनेट्स बनाने के लिए हम लोग यह ऐसा अपलाई करते हैं फैरो मैंगनेटिक material लिया उसमें हम लोग ने वीक मैंगनेटिक फिल्ड दे दिया तो वह magnetized हो जाएगा बट इस टेंपररी magnetized जैसे ही वीक मैंगनेटिक फिल्ड हटा दिया इट विल अगें ओरिएंट तो दिस और मैंगनेटिक फिल्ड और इस एक्शन इस नौन रिवर्सिबल तो एक बार सारे डोमें रोटेट हो गए उसके बाद मैंगनेटिक फिल्ड हटा दिया तो यह लोग खुछ से अपने डाइरेक्शन पे नहीं आ सकते हैं और अगर यह पर्मनेंटली मैंगनेट और अगर यह पर्मनेंटली मैंगनेT पर प्रॉब्लम एक और है जब यह magnetized हो गया यह मैं वापस magnet की तरह draw कर रहा हूं इसको यह ऐसा यह ऐसा यह magnetized हो गया यह arrow represent dipole moment तो हर एक magnet यह north-south direction बना रहा है यह south-north-south-north-south-north लेकिन जैसे तुमने इसको खुला रखा ऐसे ही अगर रहने दिया तो यह अपने magnetic property loose करता है अब magnetic property loose कैसे करता है due to temperature variations इनका orientation तोड़ा सा change होने लगता है और जैसे orientation change हुआ इसका north इसके south या तो इसका north इसके south के साथ attract होना चालू करता है और magnetic property कम होने लगता है क्योंकि यहां पर properly aligned है तो इसके पास है magnetic field strong लेकिन जब यह rotate होना चालू हुआ समझो यह ऐसा हो गया प्लास्त वाला यह इधर है और यह इधर है तो यह north इसके south को track करने लगेगा और दीरे दीरे यह दोनों close loop बना देगे और जैसे close loop बन गया magnetic property खतम हो गया तो आपके पास भी अगर कोई magnet है और आपने उसको ऐसे ही रखा हुआ है तो यह अपना magnetic property loose करेगा तो question में हम लोग को यह भी बोलना होता है कि इसको एक iron strip से connect करके रखते हैं और दो magnet रखते हैं not single magnet यह iron strip लगाने का intention क्या है तो जैसे iron strip के साथ connect किया यह south इधर north बनाएगा यह north इधर south बना लेगा और यहां पे भी वैसा ही होगा यहां पे ultra रखना है आपको तो यहां पे north है तो इधर south बन जाएगा इधर south है तो इधर north बन जाएगा तो यह इनको orient नहीं उने देगा पकड़ के रखेगा और जब ही आपको use करना है इसको निकालो use करो वापस इधर रखेगा इसके लिए market में भी आपको जब magnet लेने जाओगे तो वो दो magnet देगा आपको single magnet नहीं देते हैं क्योंकि single magnet रखना इसका magnetic property कम हो रहे कोई दुकान वाला अगर आपको single magnet दे रहा है तो उसको मत लीजिए क्योंकि उसका magnetic property already reduce हो चुका है और थोड़े टाइम में वो magnetic property lose हो जाएगा तो प्लीज यह सब बातों का ध्यान रखे बोर्ट में तो आएगा लेकिन हम real life में भी इसको apply करना है it is very important when you buy a magnet तो ऐसी कुछ interesting बातों के लिए देखना पड़ेगा next video for that stay tuned